येपाल EFATF को ग्रेलिस्मा पने सम्माऊना बढ़दे गई रहेगा छा EFATF को मतलब हो Financial Action Tax Force जसले देश को Financial Activities लाई निगरानी गणे गरता छा इसेसकरी नेपाल जस्त देश जसले देश बाटो देरे सामान अरो इंपोट गर छा रा अरुडेस बाटार लोन ये रह देश चलाऊँ छा बय देशिक लगानी मानी वर देश का लागी ये देरे चिंता को बीछे हो एदि कुन्य देश याफटी आफको गरेलिस्मा पोरे मने वने उन्चात उदारन को लागी पाकिस्तान लाइरों दिस्तान पनी आफेटी आफ को एलिस में परेगतियों रोब पाकिस्तान ले 2 बिलियन डॉलर को गाता भी अरेगतियों और अई लेट इसका हालत केशा वनने बारे मां वलत हावाई को ग्राहू आफेटी आफको काम होने गाई मुख्य गरी तीन तरीका बाट मुख्य गरी रियल स्टेट क्यासी नो र सवकारी बाट उने देश ट्रेरिस्क फंडिंग बाट चल छा बने जस्ते क्यू आ इरान नत करू याज सिरिया र तियां देरे बस्ट चार मुणे लॉर्निंग उन्चा बने एस्ता देशलाई एफेटी आफ ले ग्रेलिस्मा राहने गता छा र सुधार भायेन बने ब्लाक रिस्मा राहने क्या समाय पहले नेपाल मा पनी याफेटी आफको मीटिंग वायेको थियो जा नेपाल ले पंद्र ओड़ा कानन लागू नगरेको पाईयेको छा जसले गर्दा एसस लॉंडिंग, इमोन ट्राफिकिंग, इमोन ट्राफिकिंग एन्टासुटेशन र अर्गनाज्स क्राइम आर्फिकंग, इमोन ट्राफिकंग, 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 इमोन बने स्लाइब बलाक श्मा राहनी निक अए कोने पने देस अफ़ित हमानी कें उन्हें जोटा अर्णी पने कर भीद्रीम परिय। जसले गरदा देश को GDP डाउन अने गरदा चा नौध कोरिया इरान सिरीया अईले याफ़ेटी आफको ब्लाक लिश्मा शन नेपाल 2008 मा याफ़ेटी आफको ग्रे लिश्मा परेगतियो 2002 वेल मा जंडे नेपाल ब्लाक लिश्मा परेगतियो इंडिया ले नेपाल लाए याफ़ेटी आफको ब्लाक लिश्मा पर्न बाट बचाये कतियो नेपाल अईले याफेटी आफको ग्रेलिस में पने चान देरेने छा तरह अईले नेपाल को समसद बाटा त्यों 15 ओडा नियम पारित गर्यों र र याफेटी आफको मेंबर इंडिया चाइना अमेरिका जस्ता देश अरूले कुने ओडा देशले सय गर्यों बने याफेटी आफको ग्रेलिस में पने सम्मावना मने कम होने गदा चान एसको लागी देश को रात नितिक अवस्ता इस तुरून आव सेक्छा तबल आज़ेगे इस पीडियो कस्त लाग्यों सुझाप शला पर्तिकरा दिना ना बुलना अला र आमरे इस चैनल लाई स्वास्काइब और बगुसानों ने लाइक पने गवानूला है धन्दी बात